हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ एक और टॉपिक वो है लाइबिलिटी वाट इस दा मीनिंग ओफ लाइबिलिटी लाइबिलिटी को समझने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना ने ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे चलिए देखते हैं लाइबिलिटी क्या होता है लाइबिलिटी मतलब दाइट लाइबिलिटी का मतलब है दाइट करजा यह रिन हो सकता है जो पैसा आपको किसी दूसरे पार्टी को देना होता है तो उसे हम liability कहते हैं उसे हम कहते हैं liability किसी भी company के द्वारा किसी अन्य company या organization को दिया जाने वाला राशी या मुल्य liability कहलाता है liability का मतलब होता है कि अपने pocket से पैसा किसी दूसरे के pocket में send करना या account में send करना वो हमारी एक liability बन जाती है साधरन शब्दों में समझें तो किसी एक company के द्वारा दूसरी company को दिये जाने वाली संपत्ती liability कहलाती है liability में तीन चीजें एहम होती हैं वैसे present the business with an obligation the obligation is result of past event और third एहम है जो है settling the obligation will require an outflow of valuable resource मतलब हमारे business में अभी किस चीज की कमी है किस चीज को और लगा सकते हैं और past में हमारा क्या result रहा है जो आज हमें ये liability मिली है settling the obligation will require an outflow of valuable resource कौन-कौन से ऐसे resource हैं जो outflow पर valuable जिन पर हम देख सकते हैं liability also include amount receive in advance for future services liability जो है एक amount है हमारा जो हमें मिलता है हमें future services के लिए since the amount receive जो हमें amount receive होता है record as the asset cash has not yet been earned जावो हमने earned किया है company defer the reporting of revenues and instead report a liability which earned on revenues or customer deposit इसका impact depreciation पर पढ़ता है liability and non-depreciation in nature इसका जो nature है वो non-depreciation कहलाता है formula इसका क्या कहलाता है equity liabilities जो है assets में से minus करेंगे shareholder की equity को हमारा निकल किया आएगा liability impact on cash flow इस पर cash flow पर क्या impact पढ़ता है it is responsible for outflow of cash from business business का जो हमारा outflow का है उस पर हमें ध्यान देना है कि हमारा को कितना outflow हुआ है कितना नहीं हुआ है वो हमारी एक liability में दिखता है जैसे asset का मतलब हमारी संपत्य होती है तो उसी के विरुद में हमारा liability का मतलब होता है diet यानि कोई ऐसी वस्तू या चीज जिस के लिए हमें अभी या भविशे में पैसे चुकाने है इसे सरल भाशा में ऐसी चीज कहेंगे कि जो हमारी जेब में से पैसा निकाले तो उसे हम diet यानि हमारा पैसा को किसी को देना है हमने जैसे एक एक एक्जामपल लेके देखते हैं कि अगर आपने किसी बैंक में यह किसी व्यक्ति के लिए करज लिया है किसी व्यक्ति से करज लिया है तो दाइत हमारा बनता है कि हम उस company को दें या उस bank को दें या उस व्यक्ति को दें ऐसा ही किसी company के लिए ही सही ये कितने प्रकार के होते हैं examples के देखते हैं कि liability कहा कहा होती है notes payable, accounts payable, salary payable, wages payable, interest payable, accrued expenses payable, income tax payable, customer deposit, warranty liability, low suits payable, un-earned revenue and last bond payable ये हमारी liability बनती है कि हमें ये pay करने ही करने है अब आते हैं classifications of liability on the balance sheet हम balance sheet में liabilities को किन-किन form में दिखाते हैं ये तीन तरह की होती है current liability, long term liability और contingent liability assets के जिस तरह के प्रकार थे हमने पढ़े हैं आपको assets के types of assets जो है मिल जाएंगे में नीचे description box में link इसका ताकि आपको assets भी समझ में आ जाएं तो assets की प्रकार की तरह कितने समय में पैसा चुकाना है उस पर से liability के भी ये प्रकार दिये गए हैं आता है सबसे पहले current liability, current liability of a company consists of short term financial obligation that are due typically typically within one year आपको एक साल के अंदर अंदर current liability का पैसा short term financial में चुकाना होता है means current liability का मतलब है वर्तमान का जो हमारा diet है current मतलब वर्तमान यानि कोई ऐसी चीज या वस्तू जिसके लिए हमें एक साल या उससे कम समय में पैसा चुकाना पड़े जैसे कि आपने अपने दोस्ते कुछ दिनों के लिए करजा लिया या करजा उधार लिया किसी company के लिए current liability अपने working capital के लिए करज हो सकता है working capital के लिए वो करज ले लिया हो या अपने किसी supplier को पैसा देना बाकी हो current liabilities are listed on the balance sheet and are paid from the revenue generated from the operating activity of a company company की operating activity को revenue generate करने के लिए दिखाता है और यह examples है current liability के इसमें कौन-कौन से होते हैं जो मैंने अभी आपको current liability के लिखा देना हैं सारे वही liability के लेकिन उसमें से current liability के छाटके में यहां पर लिख रही हूं कि current liability में कौन-कौन से examples आते हैं वह है accounts payable, short term debt, accrued expenses and dividend payable यह है इसे माल लीजिए आपने किसी supplier को पैसा देना बाकी है इन सभी चीजों को हम current liability में चोड़ते हैं यह आपकी current liability है cash dividend payable, accrued expenses, short term note payable, accounts payable, taxes payable, un-earn revenues यह हमारे current liability में अब इसका formula क्या कहता है यह जो आपको जितने भी payable है accrued expenses, un-earn revenue, current portion of long term debt तो यह सब क्या कहलाता है debt or short term debt जो क्या कहलाता है current liability इन सब को हम plus करके देखेंगे तो हमारा current liability निकल के आएगा अचा non current liability क्या होता है non current liability, non current liability मतलब long term liability means भविश्य का दाइतु यानि कोई ऐसी चीज या वस्तु जिसके लिए हमें एक साल से ज्यादा समय में पैसा चुकाना पड़ा जैसे आपने bank से लिया हुआ लंबे समय का कर्ज किसी ब्याज के साथ आपको बविश्य में वापिस देना है उसे non current liability कहते हैं किसी company के लिए non current liability किसी bank से लंबे समय का लिया हुआ कर्ज या उसके द्वारा जारी किये हुए debentures हो सकते हैं जिसके लिए उसे लंबे समय से ब्याज के साथ पैसा रापिस देना हो इन सभी चीज को non current liabilities या long term liabilities कहते हैं किसी भी company या व्यक्ति के assets and liability को हम उसकी balance sheet से जान सकते हैं कि हम जो अपने accounts बनाते हैं कि हम उसमें हमने किसका कितना देना है और किसका कितना liability बनती है और किस से हमारी कितनी business चल रहा है आ रहा है तो दोस्तों assets and liability के बारे में हम जान चुके हैं उमीद करती हूँ कि assets and liability का ये मतलब meaning आप अच्छे से समझ चुके होंगे कि क्या होते हैं current liability, non current liability और assets का आपको मैंने पहले समझाई दिया है अब मैं ये last हमारा contingent liability है इसे भी समझते हैं contingent liability can be current और long term ये हमारी current liability भी हो सकती है और long term liability भी हो सकती है contingent liability is a liability or a potential loss that may occur in the future depending on the outcomes of a specific period contingent liability जो है वो हमारी liability हो भी सकती है और ये हमारी liability हो भी नहीं सकती example के through मैं आपके बताती हूँ for example मान लिजिए आपका एक business है पैसे की जरूरत पड़ गई है आपने अपने bank के पास गई अपने bank के बोला कि मुझे दो लाक रूपे की debenture देने debenture को हम bond भी कहते है अब bond रख लीजिए as a security के लिए कि अगर हमने आपको पैसे नहीं लोटाई दो लाक रूपे या एक लाक रूपे हमने जितना लिया है हमने नहीं दिया तो आप आपने bank को जो issue किया है कि अगर आपके पैसे ना उटाई है तो आप यह bond बेच के हापने पैसे पूरे मान ले तो वो liability अगर company पैसे नहीं देगी तो वो bond बेचेगा लोगों को बेचेगा तो company के पास आएगी company के है वो bond पैसे company को देने होंगे इसलिए हमारी liability हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती इसे हम क्या कहते है contingent liability contingent liability are never recorded in the financial statement of a company these obligation have not occurred yet but there is possibility of them occurring in the future also contingent liability has no accounting treatment इसका कोई treatment नहीं किया जाता है sometime it recorded as a loss or expenses in the statement of income income statement में हम इसको record करते हैं loss के तोर पर आशा करती हूं कि आपको यह liabilities की वीडियो अच्छी लगी होगी और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें लाइक करें thank for watching my channel